नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं Aadesh Puri. Bihar एक गरीब राज्य है और यहाँ के नेता जो हैं, मुखिया हैं, वो हमेशा ये दुहाई देते रहते हैं केंद्र को या फिर जहाँ भी राष्ट्रीय स्तर के मंच होते हैं वहाँ पर कि Bihar में संसाधनों का अभाव है, Bihar को स्पेशल स्टेटस की ज़रूरत है, स्पेशल पैकेज की ज़रूरत है, ताकि Bihar अपने पैरों पर खड़ा हो सके, डेवलपमेंट यहाँ पर हो सके। इसके साथ ही साथ Bihar के साथ बीमारू राज्य होने का भी एक नाम जुड़ा हुआ है। लेकिन इन सब के बावजूद Bihar के जो माननीय हैं, जो मंत्री हैं, उनके फैसिलिटी में कोई कमी नहीं रहती है। आप देखते होंगे गरीबों की बात करने वाले महंगे महंगे गाड़ियों से चलते हैं, महंगे महंगे उनके हाथों में मोबाइल रहते हैं और जो प्रोग्राम होता है, कोई भी रैली हो या कुछ भी हो, तो उसमें जो व्यवस्था रहता है वो बड़ा ही उच्च लेवल का रहता है, यानी कि खर्च पूरा तरह से किया जाता है। लेकिन सरकार भी जो है वो माननीय लोग के और ख़ासकर मंत्रियों का पूरा ख्याल रखती है। आपको हम बताएं कि Bihar सरकार ने अब जो फैसला लिया है उसके मुताबिक जो गाड़ियों का बात होता है, गाड़ी आप देखते होंगे कोई भी नेता मंत्री जाता है तो गाड़ी बड़ा ही पहचान रहता है, लोग देखने के लिए लालायित रहता है। भले ही समाजवादी और गरीब की बात करते हैं उसमें बैठे हुए नेता, लेकिन गाड़ी उनका बड़ा महंगा रहता है। तो Bihar सरकार ने यह फैसला लिया है कि Bihar के मंत्री जो हैं अब 30 लाख तक के गाड़ी से घूम सकते हैं, यानी कि आ, 2020 में ही 25 लाख रुपया किया गया था और देखिए साल दर साल इसे बढ़ाया जाता है। अब जो है इसे 30 लाख रुपया कर दिया गया है। आपको हम पूरा खबर बताते हैं। अब Bihar में मंत्री जी 30 लाख तक की लग्जरी गाड़ी की सवारी कर सकेंगे। इस श्रेणी में पटना हाई कोर्ट के न्यायाधीश और उनके समकक्ष को भी शामिल किया गया है। यह निर्णय मुख्य सचिव की अध्यक्षता वाली प्रशासी पद वर्ग समिति ने लिया। इस संबंध में वित्त विभाग के सचिव लोकेश कुमार सिंह की ओर से अधिसूचना जारी की गई है। इसमें पहले फरवरी 2020 में राज्य में मंत्री और हाई कोर्ट के न्यायाधीश के लिए गाड़ी खरीदने के लिए 25 लाख रुपए निर्धारित की गई थी। फरवरी 2020 में ही अपर मुख्य सचिव से लेकर अन्य वैसे अधिकारी जिन्हें सरकार के वाहन की सुविधा दी है, उनके लिए 11 से 20 लाख तक की गाड़ियों के खरीदने की निर्धारित दर, दर जो है निर्धारित की गई है। आपको बता दें कि मंत्री, हाई कोर्ट के जज और समकक्ष 30 लाख तक की गाड़ी का यूज कर सकते हैं। आ, इसके अलावा बताएं कि अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव और सचिव 20 लाख तक की गाड़ी का उपयोग कर सकते हैं, सरकार उन्हें देगी। और जिलाधिकारी एवं इनके समकक्ष जो हैं वो 18 लाख की गाड़ी का खरीद कर सकते हैं, जिस पर वो सवारी किया करेंगे।
वही बताएं, जिला जज, SP और समकक्ष तेरह लाख की गाड़ी, अन्य अधिकारी जिन्हें वाहन मान्य है वो ग्यारह लाख तक की गाड़ी जो है वो उपयोग कर सकते हैं। तो Bihar में देखें तो गाड़ियों के लिए बड़ा ही आ, मोटा रकम जो है वो खर्च किया जा रहा है। और आप देख सकते हैं, आप आप ही सोचिए ना कि आखिर डेढ़ साल पहले ही फरवरी 2020 में ही निर्धारित किया गया कि 25 लाख तक की गाड़ी जो है वो आ, मंत्री जी उस पर बैठ सकते हैं, खरीद सकते हैं अपने प्रयोग के लिए। लेकिन डेढ़ साल में क्या वो गाड़ी डेढ़ साल में ही ख़राब हो जा रही है कि कैसी गाड़ियों को खरीदा जा रहा है कि डेढ़ साल में फिर बढ़ा कर तीस करने की ज़रूरत आ पड़ रही है। कम से कम एक गाड़ी कम से कम पाँच साल चलना चाहिए, पाँच साल तक वो अच्छा काम करता है। और जब लग्जरी है उतना उसका मेंटेन किया जाता है तो आखिर डेढ़ साल के अंदर में पच्चीस से फिर तीस करने की क्या ज़रूरत पड़ गई। और जब जितने भी Bihar के नेता हैं, मंत्री हैं, वो सभी अपने आप को ज़मीन से जुड़े हुए किसानों के, मजदूरों के नेता बताते हैं। गरीब जब भी सार्वजनिक मंच पर जाएंगे तो अपने आप को जोड़ेंगे कि मैं भी गरीब का लाल हूँ, गरीब का बेटा हूँ, ये वो। लेकिन जहाँ मंत्री बनने के बाद जो है उनका सारा ये लग्जरी गायब हो जाता है। केवल कुर्ता पायजामा छोड़ के उनके उनको देख कर ये नहीं लग सकता है कि किसी भी एंगल से वो गरीब हैं। कुर्ता पैजामा तो फैशन है कि नेता बनना है तो आपको कुर्ता पैजामा पहनना पड़ेगा, लेकिन उसके अलावा सारा काम जो होता है एक पूंजीपति की तरह होता है, एक सामंतवादी लोग की तरह होता है कि मंत्री जी चलते हैं, उनके आगे स्कॉट चलता है, उनका गाड़ी होता है, उनके पीछे उनके लोगों का गाड़ी होता है, उसके पीछे स्कॉट होता है। तो गरीब और साधारण जीवन स्तर की बात करने वाले लोग जब उनको पद और पावर मिलता है तो उसका जम के उपयोग करते हैं। आप ही सोचिए, डेढ़ साल में 25 से 30 लाख फिर करने की क्या ज़रूरत पड़ गई। और सब लोग जानते हैं, ऐसा हम लोग भी देखते हैं कि जब नया सरकार बनता है तो सारे मंत्रियों को नई गाड़ियाँ दी जाती है। ऐसा बहुत कम ही होता है, कुछ ही मंत्री होते हैं जो पुराने अपने मंत्रियों की गाड़ी को उपयोग करते हैं। तो Bihar गरीब राज्य है, संसाधनों की कमी है, नौकरी नहीं है, हमेशा केंद्र के पास याचना करना पड़ता है कि हमें स्पेशल पैकेज दे, हमें विशेष राज्य का दर्जा दे। युवाओं को पलायन करके दूसरे राज्यों में जाना पड़ता है। और ऐसे में जो मंत्री हैं उन्हें तीस तीस लाख की गाड़ी, और वो भी एक एक डेढ़ डेढ़ साल में पाँच पाँच लाख रुपए का जो दायरा है वो बढ़ाने की क्या ज़रूरत है। दस लाख में भी काफ़ी अच्छी गाड़ी मिलती है, उससे भी मंत्री जी चल सकते हैं, घूम सकते हैं, अपने कार्यों को कर सकते हैं, उसका माइलेज भी ठीक होता है। लेकिन तीस तीस लाख की गाड़ी का क्या फ़ायदा, जबकि वो खुद को कहते हैं कि हम जो हैं किसान के बेटा हैं, गरीब के बेटा हैं, तो इतना महंगी गाड़ी को उपयोग करने का आखिर क्या ज़रूरत है।
तो खैर सरकार का फैसला है और सरकार में यही लोग बैठे हुए हैं, मंत्री लोग ही बैठे हुए हैं और अपने हिसाब से उन्होंने अपने सुविधा के हिसाब से गाड़ियों के लिए जो आवंटित होता है पैसा, उसकी राशि को बढ़ाया है और अब अब जो है वो तीस लाख तक की गाड़ी में मंत्री जी सवारी करेंगे। तो अभी तक आप देख रहे होंगे कि अभी जैसे इनोवा का जो है क्रिस्टा चलता था, तो अब जो है कोई और गाड़ी आप देख सकते हैं उससे भी महंगा फॉर्चूनर और ये सब गाड़ी देख सकते हैं। इसमें मंत्री जी अब सवारी करेंगे, जाएंगे गांव में और बात करेंगे गरीबों के, गरीब के कल्याण का। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद है लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।